असलाम अलेकुम जी मेरा नाम इजाज अहमद है आप देख रहे हैं एने फ्रियल स्ट्रेट यूट्यूब चैनल एने फ्रियल स्ट्रेट के प्लेटफार्म पे आप सबको खुशाम दीद मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए जो है वो बेतरीन कोंटेक्ट लाइक के लिटे वीडियो में उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसके साथ मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप कोई चीज बाय कर रहे हूं तो ठीक है उसके लिए आपको कौन से टिप्स जो है वो उमीद है कि आप एक अच्छी प्रॉफिटेबल चीज खरी सकते हैं और मुनासिप पर खरी सकते हैं और अगर आप कोई चीज सेल कर रहे हो तो आप अपनी प्रॉपरडी जो है वो अच्छे दामों बेच सकते हैं बढ़ते हैं वीडियो की तरह सबसे पहले अगर हम बात कर फिर चलें एरवाई लगूना की तो एरवाई लगूना का जैसा कि आप सब को पता है कि वहां पे लास्ट इम जो है अर्थ ब्रेकिंग महां पे कर दी की है उसकी एरवाई लगूना का जो है काम वो भी इस टाइम पर स्टार्ट हो चुका है एरवाई लगूना की लोकेशन के हवाले से लोग पूछते हैं कि air y laguna की location क्या है तो यह मैं आपको बताता चलूं कि अगर आप main gt road से enter होते हैं main boulevard पे जाते हैं आपके left side पे m block आता है m block को आप cross करेंगे तो left side पे आपके air y laguna है यह facing l block है ठीक है तो इसकी location होगी दूसरा अभी तक इसकी prices में कुछ खास फरक नहीं पड़ा लेकिन यह है कि buying pressure थोड़ा सा बड़ा है like कि अभी पहले जो buyer available बिल्कुल नहीं होता था तो भी इसका buyer जो है वो अभी market में available है चाहे थोड़ा प्राइस जो है वो अगर पहले कुछ ज्यादा माइनस था तो अभी थोड़ा सा माइनस जो है इसका कम हुआ ठीक है एक यह चीज़ है दूसरा M block का मैं आपको बताता चलूं M block में आपको एकनाल का plot जो है वो M1 M6 जो है इसके कदरें बेतर कंसीडर किये जाते हैं जबकि मेरी नजर में अगर आप देखे तो मैं समयता हूँ कि M3 और M4 ज्यादा बेतर है उसकी रीजन किया है जी कि वो जो है वो नौधरन बाइपास रोड जो है नौधरन रोड जो है नौधरन साइट जो रोड है वो उस पे जाके लगते हैं कि अगर आप चनाब गेट जो है चनाब गेट से अगर आप जाते हैं केंट की जानेब तो वहाँ से इंटरस मिलेगी इंशालला M3 और M4 को तब जो M3 और M4 की लोकेशन होगी वो कदरे बेतर होगी M1, M2, M3, M1, M2, M3 और M5 से M3 और M4 की लोकेशन बेतर होगी लेकिन फिल की बात अगर हम करते चलें तो M3 और M4 जो है वो थोड़ा सा प्राइज वाइस जरा लेस है प्राइज महाँ पे M1 और M6 की निस्बत M3 और M4 की जो इस टाइम पे प्राइज चर रही है वो आप कह सकते हैं तकरीबन 70 लैक से लेके और 72 लैक रुपीज की ब्रेकेट में यह M2 और M5 जो है यह इस टाइम के मताबिक current market situation के मताबिक उससे बेतर समझा के जाता है M3 और M4 से क्योंकि यह main boulevard के थोड़े करीब हो जाते हैं तो यहाँ पे जो आपको plot मिलता है वो आप कह सकते हैं 70 से 73 74 की bracket में अब अगर हम बात करते चलें M1 और M6 की जो के main boulevard के ही बोलते हैं और है भी यही है तो इसको यहाँ पर जो प्राइज हैं वो आप कह सकते हैं 72 से लेके और 76 78 तक है इसकी डिपेंड करता है इसकी location में यहाँ पे भी एक plot मेरे पास available है जी facing park वो 78 लैक रुपीज की bracket में इंशाला I hope कि आपको मिल जागा और यहाँ पे एक average plot भ block में एक कनाल जो है इसकी जो है वो ओन प्राफिट इस टाइम पे जो paid amount के ओपर on profit है वो देगरीबन दो से तीन लाख रुपर on demand करते हैं और दो कनाल का जो executive block है इस पे इस टाम पे लोग डिमान करते हैं पांस से नो लाख रुपर on profit इसके इलावा अगर हम बात करते चलें इस टाइम पे के ब्लॉकी तो के ब्लॉक में 8 मरला और 5 मरला के प्लॉट्स हैं 5 मरला प्लॉट जो है वो के 2 और के 3, के 4, के 5 इनको मैं कदरे बेतर समयता हूं विकोज ये मेन बॉलेवार से जब आप टर्म लेते हैं के ब्लॉक की जानिब तो ये उस रोड के उपर आते हैं ठीक है इसके इलावा के 6, 7, 8, 9 ये ज़रा बैक पे आते हैं तो के 2 और के 3 में एक और रीजन भी है कि यहाँ पे कची रोड बन चुकी नहीं है यहाँ पे आपको प्लॉड मिलता है इस टाइम पे 30 से 32 लाग रुपे का और अगर हम बात करते चलें के 4 और के 5 की यहाँ पे आपको प्लॉड 29 से 31 लाग रुपे का इसी तरह के 6, 7, 8 जो है यहाँ पे आपको प्लॉड मिलना चाहिए 27 से लेके और 28-29 की bracket में और K9 के अगर हम बात करते चलें तो वहाँ को plot मिलना चाहिए 25 से 27 लाख रुपे की bracket में इसी तरह K block में जो 8 मरला के plot है यह सिर्फ दिये चेगुशा वाला में 8 मरला सिर्फ K block में और K के sub sector K1 जो है सिर्फ इस में मुझूद है और K1 जो है यह टोटली 8 मरला का सेक्टर है इसके अंदर 5 मरला नहीं है यहाँ पे आपको जो 8 मरला का plot मिलता है वो 40 से 43, 44 लाग रुपेस की bracket में मिलता है इसी तरह अगर हम बात करते चलें जी L block की तो L1 में जो है वो टोटली 10 मरला के plots हैं ठीक है और बाकी जो L2, L3, L4, L5 इनके अंदर जो है वो एक किनाल के plots हैं ठीक है तो जो L1 में जो 10 मरला के plots हैं वो 56 लाग रुपीस से लेके और 61 लाग रुपीस की bracket में इसी तरह L2, L3 में जो है वो prices कदरें बेतर है L2, L3 के जो सब सेक्टर हैं यहाँ पे prices कदरें बेतर हैं बाकी एक किनाल के plot से ठीक है यहाँ पे आपको एक किनाल का plot average आपको मिलता है तकरीबए 85 लाग रुपीस का और अगर कोई facing park यहाँ पे एक मेर पास plot available है L3 का अगर आप कोई फरीदना चाते हैं तो आप मुस्से राफ़ता कर सकते हैं और बाकी जो सेक्टर है LBlock का यहाँ पे आप वो plot मिलता है तकरीबए आप कह सकते हैं 77 लाग रुपीस के लेके और 80-82 लाग रुपीस की ब्रेकेट में और इसी तरह गर हम बात करते चलें विलाज की विलाज 5 मरला विला जो है वो इस ताइम पे आपको मिलता है on profit आप कहा सकते हैं साड़े तीन से साड़े चार लाग रुपे के दरमियान 6 मरला विला जो है वो आपको मिलता है 16 से 18 लाग रुपे के दरमियान इसी तरह गर हम बात करते चलें 10 मरला विला की तो 10 मरला विला को मिलता है 15-16,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 चीज़ खरीदना चाते हैं तो बेचना चाते हैं तो इसके लिए आपको कौन सा पारमॉला यूज़ करना चाहिए पहली चीज़ ये कि आपको अपना exact number plot number नहीं देना चाहिए ताकि आपका plot जो हो मार्केट में गंदा नहीं हो क्योंकि जब हर बंदा आपी का plot लेकर गूमे कि इस plot के करीब मेरा plot number है ये exactly plot number मेरा ये नहीं है ठीक है उसको आप देखके उसकी assessment लें assessment आप तीन चार लोगों से लेके पांच लोगों से लेके दस लोगों से assessment लेना चाहते हैं assessment लेके उन सब की assessments आप लिख लें और वहाँ से आपको ratio पता चलेगी कि आपकी plot की जो actually worth जो है ठीक है उनका जो average rate निकलेगा वो आपके plot की average worth होगी ठीक है उस worth के मताबिक आप लाग दो लाग और प्राइस ज्यादा रखें अगर आप उसमें पांच लाग दस लाग प्राइस ज्यादा रखेंगे तो आपको जो है वो बेतर offer नहीं आएगी ठीक है इवन के पां reasonable person कोन सा लगता है उसे reasonable person को लेके उसको बोलेंगे ये plot आप ही नहीं बेचना है लेकिन अगर market worth ही इसकी 60 लाग तो मुझे आप 60.50 या 61 दिलवाएं ठीक है plot आपके लावा कोई नहीं बेचेगा आप ही बेचेंगे लेकिन बेचेंगे अच्छी price पे तो जब आप एक dealer को ये advantage देते हैं कि plot आप ही नहीं बेचना है आपके लावा कोई नहीं बेचेगा ठीक है लेकिन मुझे price थोड़ी सी मनासिब दिलवा दें बेतर दिलवा दें तो मुझे उमीद है कि आपका plot भी अच्छी price पे बीज़एगा और market में आपका plot जो है वो गंदा भी नहीं होग सबसे तीन-चार लोगों से लें उसके बाद जो बंदा आपको reasonable लगता है उसको बोलें कि plot आप ही नहीं लेके देना है वाजिया बोल दें उसे कि plot लेके आप ही नहीं देना है लेकिन मुझे अगर कोई 90 लाग का plot है तो मुझे आप 88, 87, 89 जो मुनासिब जितना नीचे ले लेके दें ठीके तो इस तरह जब उस डीलर को भी पता होगा यार यह क्लाइंट जो मेरे इलावा कहीं हो डील नहीं करते ठीक है तो वह आपके लिए जो है फिर वह दिल से एफट करेगा ठीक है और कमीशन डीलर को पूरी दें था कि आपको प्राट जो है वह मुनासिब ल करते हैं तो उसको टोका या मार्जन आप कंसीडर नहीं कर सकते हैं एक बंदे का राइट लाग रुपया बनता है आप उसे 40,000 या 50,000 दे रहे हैं 50,000 अगर वो टॉप राख लेता तो उसका तो 1% कमीशन ही बनता है यह लोगों की मेंटेलिटी है ठीक है वह इस चीज़ प मिनीमम 32,000 रुपय का मिलता है एवरिज प्लाट आपको मिलता है 38 से 40,000 रुपय का 42,000 तक भी जाता है और कोई को और ना रहा तो वो 45-48 तक भी है ठीक है डिपेंड करता है उसकी लोकेशन पे C5 में 5 मरला और 10 मरला की जो प्लाट है वो आप कहलेंगे यहाँ पे तकरीबर आपको प्लाट मिलेगा 67-68 लाइक रुपी से लेके और 70 लाइक रुपी की ब्रैकेट में एवरिज प्लाट में रोड पे भी यहाँ पे प्लॉट मेर पास अवेलेबल अगर आप में से कोई खरीदना बेजना चाता है तो आप मुझे राफ़ तक कर सकते हैं इसके लाव अगर हम फाइल्स की बात करते चलें तो फाइफ मरला फाइल जो है वो इस टाइम पे आपको मिलती है 24, 25 लाख रुपे की 10 मरला जो फाइल है वो आपको मिलती है 38, 50 से लेके 39 लाख रुपीज की ब्रैकिट में एक कनाल की जो फाइल है वो आपको मिलती है 64 से 65 लाख रुपे के दरम्यान और इसी तरह G ब्लॉक का मैं आपको बताता चलूँ G1, G2 में जो फाइल है वो आपको मिलता है 60 लाख रुपे से लेके 65 लाख रुपे तक और इसी तरह जो है G में एक कनाल जो फाइल है वो आपको मिलता है मिनिमम की बात करें ठीक है तो मिनिमम आपको मिलता है 84, 85 लाख रुपीज की ब्रैकिट में और average plot आपको मिलता है 85 से 88 की bracket में, अगर कोई अच्छा corner plot है, like facing park plot है, तो वो आपको मिलेगा, sorry, facing park plot कोई है, तो वो आपको मिलेगा, तकरीबन 95 की bracket में, 95 से 1 करोड रुपे के दरम्यान, कोई corner है तो वो भी तकरीबन 1 करोड के दरम्यान, आपको मिलना चाहिए, 80 feet road पे भी 1 प्रोड रुपे के दरम्यान, और 156 feet road पे आपको एक 20 से 1 पिचिस तक का plot मिलेगा, पाकि इंशाला फिर मुझीद गप्शिप होगी, नेक्स वीडियो में, शुक्री आला आपने,